सबसे पहले दोस्तों आप मेरे यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर आप यहाँ पर देख लीजिए, जो भाई इस लोन एप्लीकेशन से जो मेरे को यहाँ पर लोन दिया है वो भाई यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर पूरे के पूरे यहाँ पर पचास हजार रुपए का लोन मेरे पा-, मेरे पास में यहाँ पर अमाउंट अपलोड होके आ चुका है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। यहाँ पर दोस्तों जो ये लोन एप्लीकेशन यहाँ पर होने वाली है, यहाँ पर दोस्तों लोन एप्लीकेशन आपको इंस्टेंट के इंस्टेंट आपको यहाँ पर लोन प्रोवाइड करवाने का आपको यहाँ पर काम कर रही है। आपके दोस्तों यहाँ पर आपके आधार कार्ड और आपके पैन कार्ड के बेसिस पर आपको यहाँ पर लिमिट देने का काम कर रही है। यहाँ पर दोस्तों एप्लीकेशन बिल्कुल एकदम हंड्रेड परसेंट जेन्युइन होने वाली है। अगर दोस्तों आपके पास में यहाँ पर आपको यहाँ पर रिक्वायरमेंट है, आपको यहाँ पर पैसे की इमरजेंसी आ चुकी है और भाई आप दोस्तों यहाँ पर इमरजेंसी में Personal Loan लेना चाहते हो, instant Personal Loan लेना चाहते हो, वो भी दोस्तों यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये से लेके आप पचास हज़ार या फिर ढाई लाख रुपए तक आप यहाँ पर लोन लेना चाहते हो, तो भाई ये लोन एप्लीकेशन आपके लिए बेस्ट हो सकती है। लोन एप्लीकेशन एकदम हंड्रेड परसेंट यहाँ पर जेन्युइन होने वाली है। अगर भाई आपको यहाँ पर नीड भी नहीं है, पैसों की आपको आवश्यकता भी नहीं है, तो भी दोस्तों एक बार आप लोन एप्लीकेशन को आप देख लीजिए। हो सकता है कि भाई आपको यहाँ पर आने वाले टाइम में आपको यहाँ पर जरूरत पड़ जाए, तो भाई एप्लीकेशन आपके पास में होगी तो भाई हंड्रेड परसेंट आपके पास में एकदम से इंस्टेंट के इंस्टेंट आप यहाँ पर लोन ले पाओगे। भाई एप्लीकेशन के बारे में यहाँ पर पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप आज की इस वीडियो में आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। एप्लीकेशन यहाँ पर आरबीआई और एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन होने वाली है, तो भाई कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको यहाँ पर मिलने वाली है। इसके लिए सिर्फ दोस्तों आपको एक ही काम करना है, वीडियो अच्छी लगी तो उसको एक लाइक कर देना है, चैनल पर नए हो तो दोस्तों यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, क्योंकि भाई यहाँ पर ऐसा कंटेंट आपको मिलता रहता है। विदाउट टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो भाई मैंने यहाँ पर एप्लीकेशन का अबाउट सेक्शन यहाँ पर ओपन कर लिया है। जैसा कि हर बार की तरह दोस्तों मैं आपको सबसे पहले अबाउट सेक्शन यहाँ पर चेकआउट करवाता हूँ। इसमें आपको यहाँ पर थोड़ा आइडिया मिल जाता है कि भी एप्लीकेशन यहाँ पर किस प्रकार से वर्क करती है और किस प्रकार से एप्लीकेशन होने वाली है। यहाँ पर जो लोन एप्लीकेशन यहाँ पर होने वाली है भाई आपको यहाँ पर दस हजार रुपए से लेके आपको दोस्तों यहाँ पर दस ढाई लाख रुपए तक आपको यहाँ पर लोन देने वाली है। आरबीआई और एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन होने वाली है, तो भाई यहाँ पर कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको दोस्तों यहाँ पर पंद्रह मिनट के अंदर अंदर आपको यहाँ पर लिमिट मिल जाती है और भाई यहाँ पर तीन महीने से लेकर पंद्रह महीने तक दोस्तों आपको यहाँ पर टर्न मिलने वाला है इस लोन एप्लीकेशन से। दोस्तों मैंने यहाँ पर एप्लीकेशन ऑलरेडी यहाँ पर डाउनलोड कर रखी है, जो कि दोस्तों मैं अभी आपको यहाँ पर एप्लीकेशन में अप्लाई करके आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। जैसे भी आप एप्लीकेशन में यहाँ पर एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेते हो, फर्स्ट टाइम में आपके पास में यहाँ पर ऐसा इंटरफेस यहाँ पर आ जाता है। यहाँ पर दोस्तों आप यहाँ पर ढाई लाख या फिर दो लाख रुपए तक आपको यहाँ पर इंस्टेंट के instant Personal Loan दिया जाता है, जैसा कि यहाँ पर आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे। यहाँ पर दोस्तों इस पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे भी आप यहाँ पर क्लिक करोगे फर्स्ट टाइम में आपके पास में यहाँ पर ऐसा इंटरफेस यहाँ पर आने वाला है। यहाँ पर दोस्तों हंड्रेड परसेंट यहाँ पर मेड इन इंडिया एप्लीकेशन होने वाली है। यहाँ पर दोस्तों एप्लीकेशन एकदम यहाँ पर जेन्युइन होने वाली है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
यहाँ पर आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर फिलअप करना है, जो भी आपका मोबाइल नंबर होता है वो आपका मोबाइल नंबर दोस्तों यहाँ पर वो फिल कीजिए जो आपके यहाँ पर आधार कार्ड नंबर में अटैच हो। जो कि जैसे कि मेरे पास में यहाँ पर मैं अपना यहाँ पर मोबाइल नंबर यहाँ पर फिल कर देता हूँ। फिल करने के बाद में आपके पास में एक ओटीपी सेंड की जाएगी। मेरे केस में जैसे कि मैं मेरा यहाँ पर नंबर आ चुका है, मेरे पास में एक ओटीपी यहाँ पर सेंड की जाएगी। ओटीपी यहाँ पर आपको यहाँ पर वेरीफाई करवानी पड़ेगी। वेरीफाई करवाने के बाद में यहाँ पर मेरे पास में ऐसा इंटरफेस आ जाता है फर्स्ट टाइम में ही। आपको दोस्तों जो भी जहाँ पर भी आप होते होंगे वो भाई आपको यहाँ पर अपना पिन कोड यहाँ पर आपको वेरीफाई करवाना पड़ेगा। जैसे कि मेरे केस में यहाँ पर अपना यहाँ पर पिन कोड यहाँ पर कर डाल देता हूँ, उसके बाद मेरी यहाँ पर सिटी आ जाएगी, उसके बाद में मेरा यहाँ पर स्टेट आने वाला है, जैसा कि मैं अभी आपको यहाँ पर करके दिखा देता हूँ। तो भाई मैंने यहाँ पर अपना यहाँ पर अपनी यहाँ पर पिन कोड यहाँ पर फिलअप कर दिया, मेरी यहाँ पर सिटी आ चुकी है, मेरा यहाँ पर यहाँ पर स्टेट आ चुका है, जैसा कि यहाँ पर आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर कंटिन्यू पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर पहले ही बोल रहा है कि भाई आपके पास में ये सभी के सभी यहाँ पर इसकी यहाँ पर जो इसकी इन्फॉर्मेशन होती है ये सभी की सभी रिक्वायरमेंट आपके पास में कंप्लीट होनी चाहिए। उसके बाद में आपको इस लोन एप्लीकेशन में अप्लाई करना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर मोबाइल नंबर आपका यहाँ पर आपका यहाँ पर इन्फॉर्मेशन आपकी आपकी यहाँ पर जो आपकी इनकम होती है वो आपको यहाँ पर वेरीफाई की जाएगी। उसके बाद में आपकी यहाँ पर केवाईसी आपकी कंप्लीट की जाएगी। उसके बाद में आपका यहाँ पर लोन सैंक्शन हो जाता है। उसके बाद में आपका यहाँ पर बैंक जो बैंक होता है वो यहाँ पर आपका यहाँ पर वेरीफाई की जाएगा। उसके बाद में ई एग्रीमेंट आपका यहाँ पर ई साइन एग्रीमेंट आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर सेटअप ईएमआई ऑटो डेबिट पर आपको यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा, यानी कि उसको यहाँ पर कंप्लीट करना पड़ेगा। ये सभी दोस्तों आपको साथ के साथ स्टेप आपको यहाँ पर कंप्लीट करने पड़ेंगे। उसके बाद में दोस्तों आपका जो लिमिट है आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगी। अगर भाई आप सभी के पास में ये सभी के सभी यहाँ पर इसकी इन्फॉर्मेशन कंप्लीट है तो भाई आप यहाँ पर अप्लाई नाउ पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है, जैसा कि मैं यहाँ पर करके आपको दिखा देता हूँ। उसके बाद में दोस्तों आपके पास में यहाँ पर ऐसा इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपके जो भी आपका यहाँ पर पैन कार्ड होता है उसके ऊपर एक नंबर होता है, वो भाई यहाँ पर आपको यहाँ पर पैन कार्ड का नंबर आपको फिलअप करना है। यहाँ पर डालने के बाद में आपको यहाँ पर फर्स्ट नेम आ जाएगा और भाई यहाँ पर लास्ट नेम आ जाएगा। उसके बाद में जो भी आपके आधार कार्ड की जो भी आपके पास में वो जो भी आपके पास में आधार कार्ड में जो आपकी डेट ऑफ बर्थ होती है वो भाई यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है, जैसा कि यहाँ पर मांग रखा है। जैसे कि मेरे केस में मैंने यहाँ पर कर दिया है उसका कंप्लीट प्रोसेस। उसके बाद में यहाँ पर आप सभी यहाँ पर आप यहाँ आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल हो फीमेल हो अदर हो। उसके बाद में आप यहाँ पर आप यहाँ पर प्रोफेशनल आप सेलेक्ट करोगे, जैसे कि सैलरीड बिजनेस अदर। तो भाई दोस्तों आपको यहाँ पर ध्यान देना है, सैलरी अगर भाई आपके पास में यहाँ पर सैलरीड पर आप यहाँ पर क्लिक करते हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक भी कहीं पर भी दोस्तों आपकी यहाँ पर सैलरी स्लिप नहीं मांगी जाएगी, किसी प्रकार का आपके पास से कोई भी बैंक स्टेटमेंट नहीं मांगा जाएगा। वो मैं अभी आपको यहाँ पर करके दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर मैंने यहाँ पर सैलरी पर कर दिया है क्लिक। आपकी सैलरी किसमें आती है, बैंक अकाउंट में आती है, तो मैं यहाँ पर मैंने कर दिया बैंक।
बैंक पर करने के बाद में आपको यहाँ पर अपना एड्रेस डालना होता है, जैसे कि यहाँ पर मंथली सैलरी कितनी आती है वो डालनी होती है। मेरे केस में मैंने यहाँ पर पैंतीस हज़ार रुपये डाल दी है। उसके बाद में यहाँ पर आपको एड्रेस डालना होता है। उसके बाद में यहाँ पर जो भी आपका पिन कोड होता है वो आपको यहाँ पर फिल करना होता है। उसके बाद में आपके यहाँ पर स्टेट आ जाता है, आपके यहाँ पर सिटी आ जाती है। यहाँ पर दोस्तों आपकी जो ईमेल आईडी होती है, जो पर्सनल आपकी ईमेल आईडी होती है, वो भाई यहाँ पर आपको यहाँ पर फिल करनी है। फिल करने जैसे कि मैंने मेरे केस में मैंने यहाँ पर पूरी इन्फॉर्मेशन इसकी यहाँ पर कंप्लीट कर दी, जैसा कि यहाँ पर आप सभी देख पा रहे होंगे। मैंने यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी भी मैंने यहाँ पर फिलअप कर दी है और भाई नीचे की साइड में कंटिन्यू पर मेरे पास में यहाँ पर ऑप्शन भी आ चुका है। कंटिन्यू पर जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, जो भी दोस्तों यहाँ पर आप सभी से मांग रहा है कि भाई आपके पास में कोई प्रोमो कोड है, तो दोस्तों आपके पास में प्रोमो कोड हंड्रेड परसेंट आपको मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी इस लोन एप्लीकेशन की, वहाँ पर आपको एक कोड भी मिल जाएगा। वो प्रोमो कोड दोस्तों आपको यहाँ पर वेरीफाई करवाना पड़ेगा। उसके बाद हम दोस्तों आपके लिए भी हंड्रेड परसेंट आपको यहाँ पर मिलने वाली है। अगर भाई आपके पास में नहीं है तो भाई यहाँ पर नीचे की साइड में आप यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। क्लिक करने के बाद में आपके पास में ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपसे बोला है कि भाई आपको यहाँ पर अपनी सेल्फी यहाँ पर कैप्चर करनी पड़ेगी। मेरे केस में जैसे कि मैं यहाँ पर अपनी यहाँ पर सेल्फी मैंने यहाँ पर कर दी है कैप्चर। करने के बाद में यहाँ पर मेरे पास में ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ से बोल रहा है कि भाई अगर भाई आप अपनी सेल्फी को आप यहाँ पर रिटैग करना चाहते हो दोबारा से, ये सेल्फी सही नहीं आई तो भाई उसको भी दोस्तों आप यहाँ पर चेंज कर सकते हो। मेरे केस में जैसे कि यहाँ पर सही होने वाली है, सबमिट पर मैंने यहाँ पर कर दिया है क्लिक। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप मेरे पास में यहाँ पर ऐसा आ जाता है। यहाँ से बोल रहा है कि भाई आपके यहाँ पर जो आपके यहाँ पर क्रेडिट रिपोर्ट होती है वो आपके यहाँ पर जनरेट की जा रही है। जो भी आपकी क्रेडिट हिस्ट्री होती है वो आपकी यहाँ पर जो चेक की जा रही है। उसके बाद में आपको यहाँ पर लिमिट मिलने वाली है। ये सभी देखने के बाद पाँच मिनट रुकने के बाद में दोस्तों आपकी यहाँ पर स्टेटस में आपको दिखा देगा कि भाई इन प्रोसेस का मेरे पास में यहाँ पर मैसेज आ रहा है। देखने के बाद में दोस्तों यहाँ पर थोड़ा आपको वेट करना है। वेट करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर थोड़ी बहुत ही इन्फॉर्मेशन आपको कंप्लीट करनी पड़ेगी। जैसे कि यहाँ पर अपना एम्प्लॉय डिटेल आपको यहाँ पर कंप्लीट करनी पड़ेगी। जैसे कि यहाँ पर आप काम क्या करते हो, वो एम्प्लॉय नेम, एड्रेस, जो भी आप जहाँ पर भी आप रहते हो, जहाँ पर भी आप जॉब करते हो उसका एड्रेस, पिन कोड, वहाँ का उसकी वेबसाइट अगर भाई आपके पास में है तो, तो दे दीजिए, नहीं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पर होम ऑफिस पर होम पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में जैसे कि मेरे केस में मैंने यहाँ पर पूरी इसकी इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर दी है। करने के बाद में यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे भी आप यहाँ पर ये काम कंप्लीट करते हो उसके बाद में नेक्स्ट स्टेप आपके पास में यहाँ पर ऐसा आ जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी आधार कार्ड की यहाँ पर आधार कार्ड की मदद से आपको यहाँ पर केवाईसी कंप्लीट करवानी पड़ेगी। जैसे भी आप यहाँ पर केवाईसी कंप्लीट करवा लेते हो उसके बाद में दोस्तों आपको जो लिमिट मिलनी होगी आपको वो भाई आपके पास में यहाँ पर आने वाली है। मेरे केस में यहाँ पर जल्दी से जल्दी मैं यहाँ पर इसकी यहाँ पर वेरीफाई कंप्लीट करवा देता हूँ उसकी केवाईसी।
करने के बाद में दोस्तों मेरे पास में यहाँ पर मेरे पास में यहाँ पर लिमिट आ जाती है, जैसा कि यहाँ पर आप सभी यहाँ पर देख पा रहे हो। लोन अकाउंट नंबर मेरा यहाँ पर ये आ चुका है। उसके बाद में यहाँ पर मेरे पास में यहाँ पर दो से तीन स्टेप इसके और कंप्लीट करने पड़ेंगे, जो कि मैं अभी आपको यहाँ पर करके दिखाने वाला हूँ। ये सभी आपको देखने के बाद में ईएमआई कितनी होने वाली है, आपका लोन कितना होने वाला है, सभी देखने के बाद में यहाँ पर आपको यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है। जैसे भी आप यहाँ पर क्लिक करोगे यहाँ पर लोन सैंक्शन हो चुका है। आपको दोस्तों यहाँ पर आपके पास में एक एग्रीमेंट साइन किया जाएगा, एग्रीमेंट पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करोगे आपके पास में एक एग्रीमेंट साइन किया जाएगा, वो दोस्तों यहाँ पर आपको साइन करना पड़ेगा। ओटीपी आएगी, ओटीपी आपको यहाँ पर वेरीफाई करवानी पड़ेगी। उसके बाद में आपका अकाउंट यहाँ पर अमाउंट जो भी आपका अकाउंट होता है वो आपका यहाँ पर वेरीफाई किया जाएगा। उसके बाद में ई एन एच, ई एन एच वो होता है दोस्तों यहाँ पर ऑटो डेबिट का आपको यहाँ पर ऑप्शन चूज करना पड़ेगा, जो कि दोस्तों आपके यहाँ पर डेबिट कार्ड से हो जाएगा। उसके बाद में जो भी आपका अमाउंट है आपके बैंक अकाउंट में यहाँ पर ट्रांसफर हो जाएगा। जैसे कि मेरे केस में यहाँ पर कंप्लीट करके दिखा देता हूँ भाई, मैंने यहाँ पर तीन से चार इसके स्टेप यहाँ पर कंप्लीट कर लिए हैं। फाइनल स्टेप दोस्तों मेरे यहाँ पर बचता है, जो कि दोस्तों यहाँ पर लोन का ट्रांसफर होने के लिए बचता है। पर भाई मैं अभी ये, ये स्टेप जो लास्ट का बचा हुआ है इसको दोस्तों मैं यहाँ पर कंप्लीट करके नहीं दिखा पा रहा हूँ, क्योंकि भाई मेरे को यहाँ पर लोन की ज़रूरत नहीं है, इसी वजह से दोस्तों मैं यहाँ पर ये कंप्लीट नहीं कर पा रहा हूँ। यहाँ पर दोस्तों एप्लीकेशन बिल्कुल एकदम शानदार होने वाली है, लोन एप्लीकेशन एकदम यहाँ पर जानदार होने वाली है। अगर भाई आपको यहाँ पर एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है तो भाई प्ले स्टोर पर आपको चले जाना है। प्ले स्टोर पर जैसे ही आप जाओगे दोस्तों यहाँ पर 10 लाख से प्लस इसके यहाँ पर डाउनलोड हैं, जैसा कि यहाँ पर आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे। 4.3 की इसकी यहाँ पर रेटिंग होने वाली है, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। एप्लीकेशन का यहाँ पर जो नाम होने वाला है lending plate personal loan application का यहाँ पर नाम होने वाला है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। प्ले स्टोर पर दोस्तों आपको आसानी से मिल जाएगी, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। Lending plate personal loan application का यहाँ पर नाम जैसे सर्च करोगे प्ले स्टोर पर दोस्तों आपको आसानी से मिल जाएगी। यहाँ पर दोस्तों एप्लीकेशन के बारे में मैंने स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी आपको यहाँ पर बता दी है। आई होप ये जानकारी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए। अगर भाई अभी तक भी आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई जल्दी से जाकर इस चैनल को सब्सक्राइब जो कीजिए।